LJP में चल रहे चाचा भतीजे की लड़ाई का असर अब मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार पर दिखने वाला है। 6 बजे मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, जिसमें ऐसा माना जा रहा है कि पशुपति पारस को कैबिनेट में जगह मिल सकती है। इसी पर भतीजे chirag paswan ने ट्वीट कर चाचा को कैबिनेट में शामिल नहीं करने को लेकर पीएम से दरखास्त किया है। chirag paswan ने लिखा है, लोक जनशक्ति पार्टी ने आज माननीय लोकसभा अध्यक्ष के प्रारंभिक फैसले, जिसमें पार्टी से निष्कासित सांसद श्री पशुपति पारस जी को LJP का नेता सदन माना था, के फैसले के खिलाफ आज दिल्ली उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल की गई है। लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा पार्टी से निकाले गए सांसदों में से श्री पशुपति पारस जी को नेता सदन मानने के बाद लोक जनशक्ति पार्टी ने माननीय लोकसभा अध्यक्ष के समक्ष उनके फैसले पर पुनः विचार याचिका दी थी, जो अभी भी विचाराधीन है। प्रधानमंत्री जी के इस अधिकार को पूर्ण सम्मान है कि वे अपनी टीम में किसे शामिल करते हैं और किसे नहीं, लेकिन जहां तक LJP का सवाल है, श्री पारस जी हमारे दल के सदस्य नहीं है। पार्टी को तोड़ने जैसे कार्यों को देखते हुए उन्हें मंत्री उनके गुट से बनाया जाए तो LJP का कोई लेना देना नहीं है। पार्टी विरोधी और शीर्ष नेतृत्व को धोखा देने के कारण लोक जनशक्ति पार्टी से श्री पशुपति कुमार पारस जी को पहले ही पार्टी से निष्कासित किया जा चुका है और अब उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल करने पर पार्टी कड़ा ऐतराज दर्ज कराती है। अब देखने की बात यह होगी कि मोदी अपने कैबिनेट में पशुपति पारस को मंत्री बनाते हैं या नहीं।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।